हे मेरे वतन के लोगों, जरा आंख में भर लो पानी, जो भूखे हैं गरीब बच्चे उन्हें खिलाओ दाना पानी। राम राम साथियों, आप सबको शुभ ramnavami की हार्दिक शुभकामनाएं। आप देख रहे हैं goirik bharat यूट्यूब चैनल की दूसरी वीडियो। दोस्तों, आपने कभी सोचा है क्या हमारे देश में जो गरीब लोग हैं, कोरोना की वजह से होने वाले इस लॉकडाउन में इनका क्या हालत होगा? एक सौ तीस करोड़ आबादी वाला इस हिंदुस्तान में सरकार के इतने तरक्की के बाद भी हमारे देश में ऐसे करोड़ों लोग हैं जिन्हें रात को भूखे सोने में मजबूर है। देश में ऐसे लाखों लोग हैं जिनके जिनके सोने के लिए सिर पर छत नहीं है। आज हम बात करेंगे इस लॉकडाउन के वजह से होने वाली इस भूखमरी को कैसे बचाएं, इस लॉकडाउन के वजह से होने वाले भूखमरी से इन गरीबों को कैसे बचाएं। ये समझने के लिए पूरा वीडियो देखिए। देखिए इन गरीबों का क्या कहना है इस भूखमरी के हालत से।
तो बीमारी से तो बताइए, ऐसा ही बीमारी के मरे जा रहा है। जब जिसका बीमारी है तो वो मरेगा, जिसके नहीं है तो वो भी मर रहा है। वो तो घर में पड़ा तो भूखा प्यास तो मर ही जाएंगे। जब इसको खाना नहीं मिलेगा तो मरेगा नहीं मरेगा।
ये तो बंदिश इक्कीस दिन का कर दिया है, उससे पहले कोरोना बीमारी से पहले मर जाऊंगी भूखे, कोरोना बीमारी से पहले।
खाने के लिए एक दाना नहीं, हम कहाँ से खाएं? पानी आया तो पानी पी के जिंदा रहते, वो भी आज पानी भी नहीं आया है। हमको या हमारे गांव भिजवाओ या हमको साधन दो, कुछ या हम इस बीमारी से पहले, इस बीमारी से मत बचाए, इस बीमारी से मरने से तो भूखे मरने से बीमारी से मरना अच्छा है।
साधन दो, राशन दो। बीमारी से पहले ही मर जाएंगे हम लोग, भूखे प्यासे मर जाएंगे।
हम भूखे क्यों मरे, बीमारी से मरे वही अच्छा है हमारे लिए।
मेरा नाम अंशुल है, मैं चार दिन से भूखा हूँ, मैंने कुछ भी नहीं खाया।
हम्म
और मेरे पापा बाजार जाते हैं तो पापा को मारती है पुलिस।
हम्म, अच्छा।
मैं भूखा हूँ चार दिन से।
अच्छा।
सुबह एक आंटी आई हमें खाने देने को, तो पुलिस वालों ने उन्हें भी मार के भगा दिया और सबको मारा, हमारे पापा चाचा सबको मारा। हमें कुछ खाने को दे दो, हम बहुत भूखे हैं। मेरी मम्मी नहीं है।
ना देश पसंद है ना राम पसंद है, हमें जो खिलाए दाना वो लोग पसंद है। अब तो हम भूखे हैं भैया, हमें रोटी पसंद है। आपको क्या लगता है इन गरीबों को कोरोना से डर है नहीं, इन गरीबों को इनके बच्चे भूखे ना मर जाए इससे डर है। ये गरीब लोग अब क्या करने वाले हैं, ये देखने से पहले देखिए ये वीडियो।
जरूरतमंद लोगों को राशन बांटा जा रहा था, लेकिन हैरानी ये कि हिंदुओं को राशन नहीं दिया गया। बड़ी खबर यह है कि ये कहा गया कि प्रशासन की तरफ से कि ये राशन सिर्फ मुसलमानों के लिए, तो राशन बांटने में भी पाकिस्तान ने भेदभाव किया है।
इस भूखमरी का जबरदस्त फायदा उठाने वाले हैं कुछ शांतिप्रिय लोग। देखिए, पाकिस्तान का प्रशासन ने तो इन हिंदुओं का राशन नहीं देगा, तो क्या ये हिंदू गरीब लोग भूखे मरेंगे? नहीं, ये भूखे नहीं मरेंगे। तो इनको खाना कौन खिलाएगा? इनको खाना खिलाएगा पाकिस्तान के कुछ शांति अमन करने वाले लोग, और बदले में इस शांति अमन के धर्म को अपनाना पड़ेगा इन गरीबों को, क्योंकि इन गरीबों के लिए धर्म से पहले जिंदा रहना जरूरी है। आप जरा सोचिए हिंदुस्तान का क्या हालत होगा। कुछ लोगों को कोरोना आ गया, इससे दुख नहीं है, इनको दुख है और किसी कारण से। देखिए ये वीडियो।
तू वो फकीर है, तू वो बादशाह है कि जितने फकीर इकट्ठे होते हैं तो उतना खुश होता है। या अल्लाह, आज हम तुझे अपना दुखड़ा सुनाना चाहते। हमारा सबसे बड़ा दुखड़ा ये नहीं है कि कोरोना है, हमारा दुखड़ा ये है कि आज तेरा बैतुल्लाह वीरान है।
मैंने ये वीडियो आप लोगों को क्यों दिखाया, ताकि आप समझ सको इन लोगों की सोच कैसे है, ये लोग कैसे सोचते हैं और हम लोग इनके बारे में कैसे सोचते हैं, ये समझिए। और दिल्ली की निजामुद्दीन मस्जिद की घटना तो हमें कुछ और सोचने के लिए मजबूर करती है। आप सोचने का समय नहीं, आप कुछ कर दिखाने का समय है। हिंदुस्तान में करीब साढ़े छह लाख गांव है और चार हजार से अधिक शहर है। इनमें से कुछ गांव और कुछ शहर में ramnavami नहीं मनाते, और इनमें से कुछ गांव और कुछ शहर ramnavami में एक एक गांव में एक लाख से लेकर दस लाख, बीस लाख, पचास लाख तक ramnavami में खर्च करते हैं। अगर इनमें से पचास परसेंट गांव और शहर के लोग एक एक लाख रुपया राम के नाम पर इन गरीबों को भोजन कराने के लिए दे, तो इन राम भक्तों की तरफ से इन गरीबों के लिए चालीस हजार करोड़ रुपया, हाँ भैया चालीस हजार करोड़ रुपया इन गरीबों को मिल सकता है।
और भैया बहुत गरीब धर्म परिवर्तन जैसे पापों से बच सकते हैं और इनके इनको बचाना आपके हाथ में है। अगर आप चाहे राम के नाम पे इनको कुछ भोजन कराए, इनको रोटी दे, इनको खाने के दे, तो ये धर्म परिवर्तन जैसे पाप से बच सकते हैं। और अगर राम का भक्त नहीं तो राम के नाम लेने का कोई कारण नहीं। और आप सोच लीजिए, इस काम के लिए हमारे भगवान राम खुश होंगे या दुख। अगर आपके सपने में भगवान राम आके खुद ये बोलते इस काम करने के लिए, तो आप जरूर करते। भैया यह सपना नहीं, हकीकत है। भैया ये बात आपको भगवान खुद आके नहीं बताने वाले, आप खुद समझ लीजिए और खुद समझ के करिए। अगर आपको यह समझ में नहीं आ रहा है कि ये काम, ये पैसा, ये खाना इन गरीबों तक कैसे पहुंचाए, तो आप अपने इलाके के किसी भी संगठन की लोगों से बात करिए, वो आपके काम में सहयोगिता करेंगे। और एक बात, सारे जहां से अच्छा ये हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इनकी, ये गुलसिता हमारा। भूखे मरने वालों की आज नहीं कोई सहारा, कुछ रोटी तो खिला दो इन्हें, वो जीना पाए दोबारा। संपूर्ण वीडियो देखने के लिए आपको प्रेम पूर्वक धन्यवाद। ये वीडियो आप अपना व्हाट्सएप में डाउनलोड करके सारे ग्रुप में भेजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन, ये मैसेज सबको मिले। और ये चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में ये बेल आइकन के भी दबाए। आप सबको राम राम, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।